टॉप थ्री बेस्ट कैमरा स्मार्टफून अंडर 12,000 तो अगर आपका बजड बारहाँजार है, बारहाँजार के बजड रिज में आप एक तगड़ा कैमरा स्मार्टफून लेना जाते हो, तो ये वीडियो स्पेशली मैं आपके लिए कर रहा हूं, तो मैं आपको बता देन स्पेशन भी ज्यादा तर आपको सेम ही देखनी को मिल जाते हैं, मैं बात कर रहा हूं, वेड्मी नोट 9 की, एंड मैं बात कर रहा हूं, रियल्मी 7i की, दोनों में से जो भी आप लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, अगर आप रेड्मी लवरो, रेडमी नोट 9 आपके रहा हूंगा, तो दोनों में से आप लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, प्रसर की बात को से बात करते हैं, वेल्मी 7i की देखने को मिल जाती है, प्रसाइसर की बातों को बैंटरी मिल चाहते हैं आपको उटारा कजा राता है बाँ को ल करूं आपको 11,000 के बज़र में Realme 7i देखने को मिल जाएगा तो यार में स्पेसिफिकिशन में आपको बता दिये Realme 7i के अभी बात कहते है तो यार इसका डिस्प्ले साइज थोड़ा सा बड़ा है तो आप देख लेना ठीक है प्रसेसर की बातों को इसमें आपको हेलियो जी 85 देखने को मिल जाता है जो कि मीडिया डेक की और से प्रसेसर देखने को मिल जाता है गेमिंग प्रसेसर है अगर आपने गेमिंग वेरा करनी है आप दोनों स्मार्टफोन पे कर्स होगे आपको कोई भी प्रावलम इशू नहीं आने वाला जो यह प्रसेसर है यह 12 नामेटर टेकनोलोजी के साथ बेस्ट है जो मैंने आपको वियलमी 7i बताया था वो 11 नामेट चाजर और प्लस प्लस पूंट 2.5 वड तका प्लस प्लस पूंट इसका यह आ जाता है केस्ट में प्लस पोट की खासित-लेक के का pictures quality उसकी बहुत अपर होती है, selfie की बात करूँ, आपको 30 map सा selfie मिल जाती है, price की बात करूँ, पहले इसका price आपको 12,000 के budget में अप्रोक्स देखने को मिलता था, लेकिन अभी इसका कम हो गया budget, आपको ये 10,000 से लेके 11,000 के budget में Redmi Note 9 देखने को मिल जाएगा, तो यहार main specification मैंने आपको दोनों ही smartphones के बता दिये, अभी आप देख लिए ना, आपने number 4 के और जाना है, जा number 3 की और जाना है, अगर आपने realme 7i के और जाना है, आप जा सकते हो, मैंने आपको पहले बता दिया, कि आपको 90 refresh rate के साथ, उसकी display देखने को मिल जाती है, और उसका जो processor है, वो थोड़ा सा जादा better है, as comparison किया जा, Redmi Note 9 से ठीक है, लेकिन उसका जो design है, color है, मतलो Redmi Note 9 के जो colors आते हैं, जा design, look wise, वो phone जादा better लगता है, Realme 7i से, तो आप देख लेना, अगर आपको design matter करता है, तो Redmi Note 9 आपके लिए perfect हो सकता है, अगर आपको processor जादा तगड़ा चाहिए, अगर आप hard core gaming करना चाहते हो, तो Realme 7i आपके लिए perfect deal हो सकता है, आप चैबूर कर सकते हो, link मैंने provide किया है, अगर आप specification पढ़ना चाहते हो, देखना चाहते हो, purchase करना चाहते हो, जैसे भी करना चाहते हो, आप कर सकते हो, आगे बात करते हैं number 2 की, number 2 की बात कर लेते हैं, number 2 पर यार मैंने रख्या Redmi Note 10 को, अगर इस smartphone की बात करूँ, सबसे पहले ये नया launch हो, एंड इसके color गरा बहुत ही ज़्यादा प्यार ही देखने को मिलते हैं, आपको color wise तो बहुत ही पसंद आने वाला है, एंड इसकी look भी बहुत ही अपर है, और backside में जो Camry की shape है, वो इसको बहुत ही ज़्यादा suit करती है, मैं आपको बदा देना चाहता हूँ, ये तीन colors में देखने को मिलता है, तीन weight में आता है, ये phone plus आपको Super Amulet Display देखने को मिल जाती है, जो कि Gorilla Glass 3 की production के साथ देखने को मिलती है, तो यार, 11-12,000 के budget में आपको Super Amulet Display देखने को मिल जाती है, वो सच में आपका जो experience है, अगर आप Netflix, Spam Video, YouTube देखने के ज़्यादा शुक्रीन हो, आपके लिए perfect deal होने वाले, इसमें आपको Snapdragon 6, 7, 8 देखने को मिल जाता है, जो कि 11 nanometer technology के साथ बेज़ है, तो भी अगर आप gaming बगारा करना जाते हो, hardcore gaming भी करना जाते हो, आप easily normal ही कर सकते हो, आपको कोई भी problem issue नहीं आने वाला, आपको core camera setup देखने को मिल जाता है, जिस पे आप 4K video recording कर सकते हो, 30 fps पर ठीक है, आपको 30 map से selfie मिल जागी, प्लस मैं आपको बता देना जाता हूँ, जो यह phone है, यह dust proof आपको phone देखने को मिलेगा, तो यार एक चीज में आपको और भी recommend करना जाता हूँ, अगर आप इस phone को लेना जाते हो, तो भाई आप wide color में देख ले ना, तो based है, battery की बात करूँ, आपको 5000 ms की battery मिल जाते है, प्लस आपको 33 watt का fast charger देखने को मिल जाता है, camera की बातों को cod camera setup मिल जाता है, प्लस पर ही मैं आपको कहा दना जाता हूँ, अगर आपको camera के related smartphone चाहिए, अगर आपने video recording करने हैं, photos लेने हैं, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखने हैं, अगर आप इसको लेना चाहते हो, आप ले सकते हो, अगर आपने चाहूर करना है, आप च्याकोट भी कर सकते हो, स्टोरेज की बात करूँ, यह दो विड़े में देखने को मिलता है, 4GB & 6GB RAM के साथ, आप देख लेना, जो भी आपके budget range में set बैठ आप जा सकते हो, price range में आपको पहले भी बता दिया, कि आपको 12,000 से लेके, 14,000 के budget range में यह मिल जाता है, यह design look wise तो बहुत यह पर है, इसके color में आपको पहले भी बता दिया, कि तीन colors में देखने को मिलता है, तीन colors को बहुत ही ज्यादा suit करते है, हाज में पकड़ा होगा, कहीं hold करके लेकर जाओगे यार, वो suit करने वाला है, आगे बात करेते है, number one की, number one की बात करें, number one पर यार मैंने रख्या Poco M2 Pro को, तो सबसे पहले बई मैं आपको बता देना चाता हूँ, अगर आपने gaming करनी है, multitasking करनी है, कोई heavy application, download and install करनी है, तो आपके लिए perfect deal हो जेगी, अगर आपने long time phone इसको रखना है, use करना है, कोई heavy work करना जाते हो, आप सभी के लिए perfect deal हो जब्या Poco M2 Pro में, जाते समय खराब नहीं करता, सीधी बात करते हैं, main specification, तो यह display की बातों को 6.67-inch display देखने को मिल जाते हैं, जो कि 60 refresh rate के साथ आती है, मैंने 120 लिखा है, लेकिन 60 refresh rate के साथ देखने को मिलती है, आप normally, easily कर सकते हो, आपको lagging issue नहीं देखने को मिलेगा, कोई भी problem नहीं आने वाली, अगर आप multi tasking भी करना जाते हो, storage की बात करूं, आपको 6 GB RAM के साथ देखने को मिलेगा, पहले इसका price थोड़ा सा ज्यादा था, लेकिन अब इसका price कम हो गया, आपको 12,000 के budget range में POCO M2 Pro भी देखने को मिल जाता है, तो भी अगर आपका budget 12,000 है, 12,000 के budget range में POCO M2 Pro आपके लिए perfect deal हो जकता है, अभी बात करते हैं, अगर मेरा budget होता 12,000, तो मैं कौन सा phone लेता है, तो भी अगर मेरा budget होता 12,000, तो POCO M2 Pro मेरे लिए perfect होता, विकज़ उसके specification बहुत ही ज्यादा सही है, अगर मेरा, मतलब मुझे POCO M2 Pro नहीं पसंद आता, तो मैं जाता Redmi Note 9 के, वो पूरा perfect deal हो जकता है, अगर मेरा budget 10-11,000 होता है, तो मेरे लिए perfect deal होता है, Redmi Note 9 में उसी क्या और ज्यादा, बिकज़ मुझे उसका color, उसके design, उसकी camera quality and जो इसके specification आते है, वो बहुत ही ज्यादा सही लगता है, स्टार्टिंग से मतलब बहुत बिकाया, बहुत बिकने वाला Redmi Note 9 and Redmi Note 9 Pro Max का भी price डाउन हो गया, अगर आपका 15,000 तक भी हो जाता है, Redmi Note 9 Pro Max वो आपके लिए perfect deal हो जाता है, जल्दी जल्दी में कई बार बन्ता मिस्स कर जाता है, तो अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है, खरतम, अगर आपको मेरी वीडियो को like कर देना, comment कर देना, share कर देना, दोस्तों के भी दोस्तो आप वीडियो को कर दे like, and Instagram पे कर लिए follow, link आपको description box में देखने को मिल जाएगा, उसको चाओड कर लेना, follow गरा करना चाते हो, तो कर सकते हो, plus मैं आपको कहा देना चाता हूँ, अगर आपका बेड, 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, जा एक लाख तक भी अगर आपका budget है, सभी की कि मेरे लिए विजार सही है, मेरे व्यूज कर अब बाठ जाएंगे, और किया यार, तो यार, अभी मेरी वीडियो यहीं पर लोगा देखाएं, तो मिलते हैं, नाक्स्ट वीडियो मेंने वीडियो को साथ, थैंक्यो,